जै लच्मी मा, जै लच्मी मा हिंदू धरम में रोशनी के तोहार दिवाली का विशेस महत्व है लोग पूरे साल दिवाली का बेसबरी से इंतिजार करते हैं और तोहार से पहले कई तैयारियां भी की जाती है दिवाली के मौके पर मा लच्मी भगवान गणेश की विदी विदान से पूजा होती है का जाता है कि इस दिन मा लच्मी की किरपा अपने भगतों पर बनी रेती है दोस्तो देवी लच्मी और भगवान गणेश की मूर्ती खरीदे समय इस बात का विशेश ध्यान रखें कि दोनों मूर्तियां एक दूसरे से जुड़ी हुई ना हो दोनों में से अलग-अलग मूर्तिया खरीदें यानि कि लच्मी गनिश की आप जो भी मूर्ति खरीदते हैं वो तो जुड़ी हुई ना खरीदें पूजा के लिए भगवान गनिश की मूर्ति खरीदते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपका धाड मूर्ति के बाई और हो पहली नजर में इसका अनुमान लगाना कठिन है इसलिए खरीदारी करते समय इसे ध्यान में रखना जरूरी है वही माता लच्मी की ऐसी मूर्ति नहीं खरीदनी चाहिए जिसमें माता रानी उल्लू पर सवार हो वहीं खड़ी प्रतिमा को माता के प्रस्थान का प्रतीक मना जाता है इसलिए देवी लच्मी की मूर्ति खरीदते समय इस बात का विशेश जहान रखें कि आप ऐसी मूर्ति बिल्कुल भी ना खरीदें वहीं दोस्तों घर में ऐसी मूर्ति लाना बहुत सुब माना जाता है जिसमें देवी लच्मी मा कमल पर बैठी हुई हो इसलिए अगर आप मूर्ति खरीदने जाएं तो ऐसी मूर्ती खरीदें जिसमें मा कमल पर बेठी हूँ तो बहुत बड़ी खबर इस वक्त आ रही है दिवाली का तोहार आने वाला है 12 नवंबर को धूम धाम से दिवाली का तोहार मनाय जाएगा लेकिन दोस्तों आप पूजन के लिए लच्मी गणिस जी की मूर्ती खरीते समये इन बातों का विसेश जिहान रखें अगर कोई भी कन्फूज हो तो कॉमेंट में जिरूर लिखें और दोस्तों वीडियो को लाइक से करें चेनल को सब्सक्राइब